हेलो वाइट ये स्टुरेंट बेलकम बैक माईटी चनल सत्यमराणी मैं सत्यम आपका आवार्वेक्ट करता हूँ अब फट से और मैं आज मैं आपको कुछ डिफरेंट क्लास लेकर आया हूँ जो कि आप लोग की अपील थी तो आज मैं आपको कक्छा 10 एनकी हाई स्कूल का फ आपको इतने अच्छे तरीके से लाइट बताऊंगा फिर एक्जाम्पल तो आज की बाद आपकी लाइट की फ्रॉलम फिनेस हो जाएगी ठीक है तो चलिए किलास को स्टार्ट करते हैं तो चलिए देखते हैं अच्छा दस फिजिक्स चेप्टर है सम्तल प्रिष्टों पर प्रिकास का परवर्टन सम्तल प्रिष्टों प्रिकास का परवर्दन देखें कि उसमें फर्ष्ट आता है हमारा लाइट जो मैंने आपको पहले इसा भी बता दिया हैं कि लाइट मैंने प्रिकास जानते हैं अच्छा लाइड क्या होता है यह जिसकी सायता से हैं बस्तून देखाई देदी उसे प्रकास कहते हैं इतनी छोटी परवसा है प्रकास उड़ जा का हुआ है सरोत है जिसकी सायता से इन बस्तून को देख सकते हैं यह हैं बस्तून देखाई देदी उसे प्रकास कहते हैं ठीक है बस्तून में आई तो प्रक प्रकास एक हेड़िंग क्लियर होती है हमारी है प्रकास दूसरी आती है प्रकास के शुरूत शुरूत का मतलब होता है प्रकास कहां कहां से मिल सकता है प्रकास के शुरूत प्रकास के दो प्रकास के शुरूत होते हैं प्राकर्टिक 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 प्राकर जाएगा हमारा सूर प्रिक्रति तोरह दिये गये अब जैसे मानवा द्र्मक्रत हो जाएगा मॉमबत्त हो जाएगा वल्ब हो जाएगा टॉर्च हो जाएगा ठीक है जिदनी भी मानदर बस्तु बनाई जाती है जिससे हैं प्रकास मिलता है उन्हें हम क्या कहते हैं किर्त्रिम प्रकास सुरोत कहते हैं ठीक है प्रकास समझ में आ गए प्रकास के सुरोत समझ में आ गए अब देखते हैं इसके ब होती अदीप्त प्रकास दीप्त प्रकास और अदीप्त प्रकास भी होते हैं जिनमें स्वयम का प्रकास होता है उन्हें हम क्या कहते हैं अदीप्त प्रकास रोध कहते हैं बात समझें याई दीप्त प्रकास हो गया और अदीप्त प्रकास हो जो जिनमें स्वयम का प्रकास होत सच प्रिक में होता है शूर में होता है इस लिए उतक का थे चंदर्मा हमारा क्या हो जाएगा अधीत प्रकास चरोथ हमारा हो जाएगा चंद्रमा क्या हो जाएगा डियर चंद्रमा क्योंकि यह सूर का रिफ्लेक्स है कि सूर का प्रकास चंद्रमा पड़ता है तब ही चंद्रमा चंद्रमा में सुमयम का प्रकास नहीं होता है चंद्रमा क्या नही प्रकास के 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 कोई बहुत से होते हैं प्रकास नमबर एक पॉइंट प्रकास सीधी रेखां चलता है प्रकास सीधी रेखां में गमन करता है होती है बास समझ में आई कितनी हों प्रकास सीधी निरबात में । प्रिकास की तरंग देर्द थर्ड पॉइंट है एक सीजी रिखांग द्रिस प्रिकास की तरंग देर्द चारप एंगेश्ट्राम से पांच हजार एंगेश्ट्राम से शॉय है चारले बात समाज में प्रिकास की गूंड ठीक है प्रिकास का की लिए इच्ट्रिकमें अब लेगे हुमका का प्रिकास का पोरा उति पिरकास का परावात है पिरकास का परावात है र से रिहος हम गोलते हैं रिए ह। र से र गुढ़ित है पिरकास का पार्दम बहुत ही गौर्ण सुनना जब कोई प्रकास की करन किसी चिकने जब कोई प्रकास की करन किसी चिकने कैसे चिकने खुर्दरे तल से टक्रा कर बापस उसी माध्यम में लोट जाए इस गठना को प्रकास का प्रावर्तन कहते हैं फिर से सुनो जब कोई प्रकास की किसी चिकने तल से टक्रावर्तन कहते हैं आपको बात समझे में आ गई होगी अब आपको इसको इस ट्रक्टिर बना के दिखाते हैं ठीक है जिव जाए का हमार चिकना तल चिकना तल ठीक जिव जाए का हमार आपतन बिन्दू जिव जाए का हमार अभी लंब टिक जिव जाए के हमारी प्रापतत किरां जिव जाए के हमारी आपतत किरां ऊकें आपतत करण और अभी लंब के बीच बनने वाले खूंड क्या कहते हैं आपतन का ठीकें आपतत करण प्रापतत करण क्या क्याłem्य प्रापतत कौह üzerine क cyc कि इम फो च्थ थ coefficient करती है और बापस दें UC माद्ध 큰 को कि बापस दें का उसी माद्धे में लोड़ कई इस गठना को प्रकास का प्राइबबर्तन केहते हैं डिफ्लेक्शन आप देखते हैं अब देखते हैं प्रिकास की प्रावर्दन की नियाम प्रिकास के प्रावर्दन के नियाम नमबर एक नियाम होता है इसी में समझाते हैं आपको आपकत किराँ परावर्दन का क्या कहते हैं आपकत किराओं के कहते हैं आने पराबातर करां तथा आपतन बिंदू पर अबिलम तीनों एक ही तल में होते हैं बस सुझे ही हमारा जो हो गया पहला पॉइंट दूसरे नियम होता है दूसरे नियम क्या होता है जिन कहां गई चलो शुट जाने लो आपतन कौन आई तथा पराबातन कौन आई एक दूसरे के समानतर होते हैं आपतन कौन आई तथा पराबातन कौन आई एक दूसरे के समानतर होते हैं जिन हमारा हो गया है दूसरा नियम बात समझ में आगी अब देखते हैं जैसे कोई सवाल आ जाता है आपके एक्जाम में किस टाइप से आ सकता है है स्कूल में जैसे मौन लो जे एक कोई चेत्र बना दिया जाएगा इसी टाइप से कोई कराण आएगी परावर रेफ्लेक्सिक होगी और जी अब अब अभिलम हो जाएगा यहाँ प सकता है आप से दृट से तो आप परावत कोई का मान निकाल इसे था है तो आप इस खिर टेमा ऐना आव से यह दिनना अतहार परकास के परकास के परवurstन नियम के अनुसार देल्टा आई वराबर डेल्टा आतो यहनगी देल्टा तुमारा आई यतना 45 तो 45 डेल डार भी हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा कुष्चन का आंसर ठीके तो ओके मैं डीएशन तो दिये थी हमारी किलास संटल प्रिश्चिनों प्रकास का आप बरतन जिसमें आपको प्रकास सिखाए प्रकास क्या होता है प्रकास में प्रकास कि उड्र तो मुझे लगता कि इस टॉपिक में आपको कोई इस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम होगी अब आएंगे अंगले टॉपिक में नया नया टॉपिले कुछ डिफरेंट जो आपके एक्जाम को देखते हैं बहुत ही बेनिफिसियल हो तो ठीक है माई डियर इस्टुएंट मिल अब तक के लिए धन्दवाज जय हैं